Guys welcome to my next video of the channel Knowledge Time. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि स्क्वायर का Perimeter एंड Area कैसे निकाला जाए। इसीलिए आज की ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, इसे पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए गाइस शुरू करते हैं। जैसे आपको यहाँ एक लेंथ दी गई है 15 और ये एक फिगर दिया गया है, ओके। तो स्क्वायर के Area का फॉर्मूला होता है साइड मल्टीपल साइड, जैसे ये आपकी साइड है, ओके। तो हम लोग अगर इनका मल्टीपल करेंगे, ए मल्टीपल ए, ये हो जाएगा फॉर्मूला, ओके। तो फिफ ए की यहाँ बराबरी की जा रही है 15 से, तो 15 मल्टीपल 15, 15 मल्टीपल 15 कितना होगा, 15 फाइव जा, 15 फाइव जा हो जाएगा आपका 75, ओके। यहाँ 7 होगा कैरी, 15 वन जा 15, ओके। फिर हम लोग 15 में 7 प्लस करेंगे, कितना आएगा, 15 में अगर हम लोग 7 प्लस करेंगे तो आएगा 22। तो यही हो जाएगा इस स्क्वायर का Area, ओके। ये ए है, आप 9 ना समझना ना इसको, ये ए है, ओके। अब मैं आपको बता रहा हूँ Perimeter of Square, okay. Perimeter of Square का हो जाएगा ये, जैसे मैं आपको एक स्क्वायर बना के दे रहा हूँ, ये स्क्वायर है, Area तो उसके बीच का होता है, ये हो जाएगा आपका 225, ये बीच का हो जाएगा आपका Area, ओके। लेकिन Perimeter of Square कैसे निकालें? Perimeter होता है लाइंस, इन ये जो किनारे किनारे की बस लाइंस है, ओके। जैसे एक लाइन का हो जाएगा आपका 12, ये भी 12, ये भी 12 और ये भी 12, ओके। ये 12 12 है सबके, ओके। और लेंथ ये है 12, ओके। तो ये साइज कितनी है हम लोग गिनते हैं, 1 2 3 4, ओके। तो हम लोग इसका 4 से मल्टीपल कर देते हैं, is equal to कितना आएगा, 48, ओके गाइस। Perimeter में हम लोग चारों साइड से जो भी लेंथ दी गई हो उसका 4 का मल्टीपल करते हैं, ए मल्टीपल 4, ये हो जाएगा इसका फॉर्मूला, और इसका फॉर्मूला हो जाएगा ए मल्टीपल ए, जो लेंथ गई है उसका उसी से मल्टीपल करना, मतलब उस लेंथ का स्क्वायर निकाल देना, ओके गाइस। मैं इसके अगले वीडियो में आपको बताऊंगा स्क्वायर कैसे निकाला जाए। हेलो गाइस, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरे वीकली अपडेट्स मिलते रहे।